अब आ गया है आईटल विजिन वन नए इंडिया का नया विजिन बड़ी स्क्रीन के साथ एंटर्टेइन्मेंट का विजिन बढ़ा दूल सेक्योरिटी फीचर्स के साथ प्राइविसी का विजिन बढ़ा बड़ी बैटरी के साथ अनलिमिटेड पॉसिबिलिटीज का विजि आपने कैसे एक महिला बीजेपी की पूर्व मेयर शकुंतला भारती पर एक मुस्लिम लड़की का धर्म परिवर्तन करवाने का गंभील आरोप लगा रही है लड़की ने आरोप लगाया है कि शकुंतला भारती ने उसकी पहन का धर्म परिवर्तन कराकर उसकी शादी हिंदू पूर्व मेयर शकुंतला भारती ने इन आरोपो को सिरे से खारिस किया है। पूर्व मेयर ने कहा है कि अगर कोई ये सिद्ध कर देता है तो वो उत्तर प्रदेश को छोड़ देंगी। अगर इस तरीके का ये वारोप मेरे पर लगा रहे हैं। और सिद्ध नहीं कर सकते तो इस तरीके की बाते करना खतम कर दें और किसी पर आरोप लगाना बिल्कुल खतम कर दें। उदर घर से गायब हुई लड़की ने हिंदू लड़के से शादी कर ली है और कहा है कि उसने अपनी मर्जी से शादी की है। उसके ओपर किसी ने दबाव नहीं बनाया है। जानिये क्या है पूरा मामला साथ अगस को एक मुसलिम लड़की अलीगर के सासनी थाने से लापता हुई। बाद में गायब हुई लड़की ने हिंदू लड़के से शादी कर ली। जिसके बाद लड़की की बहन ने अलीगर के पूर्व मेयर शकुंतला भारती पर लड़की का धर्म परिवर्तन करवाकर हिंदू लड़के से शादी करवाने का आरोप लगाया। मामला गर्माने के बाद लड़की ने खुद सामने आकर बताया कि वो बालिग है और अपनी मर्जी से उसने शादी की है। इस बात के लिए उसके उपर किसी ने दबाव नहीं बनाया है। बता दे कि पूर मेर शकुंतला भारती पहले भी अपने बयानों को लेकर विवादों में रही है। इससे पहले शकुंतला भारती ने लव जिहाद को लेकर कई तरह के बयान दे चुकी है। भारती ने ये भी कहा था कि राजचुगान नागाने वालों को ये देश छोड़ देना चाहिए पिछले दिनों हिजाब को लेकर हुए विवाद पर भी उन्होंने कहा था कि वो आरोपी लड़के को लोहे का हिजाब पहनवा सकती है ब्यूर रिपोर्ट यूपी तक